हाय, मैं हूं bank Bandhu. चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। जिन सीएसपी बंधु ने passbook print करने का फाइल लिए है और लेने के सोच रहा है, ये वीडियो आप पूरा देखिए। इसमें आपको पूरा डिटेल्स बताया गया इस फाइल किस तरह से वर्क करते हैं आपके सिस्टम में। सीएसपी बंधु के टाइम बचाने के लिए इस जेपीजी को पहले वीडियो के पहले लगाया गया है, इसलिए क्योंकि इसमें जैसे चार नंबर पे दिया हुआ है डेटा एंट्री प्रोसेस। आपको अगर इस फाइल में डेटा एंट्री प्रोसेस को देखना है तो उसी के साइड में आपको टाइम दिया हुआ है, उस टाइम पे जाके उस चीज़ को आप देख सकते हैं। उसी तरह इस फाइल की वर्क को सेवन स्टेप में दिखाया गया और साइड में उसका टाइम भी दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का first topic, file installation process. जिन सीएसपी को इस फाइल को चाहिए उनको ब्रांच का डिटेल्स भेजना पड़ेगा। भेजने के बाद मैं बना के उनकी व्हाट्सएप में रार फाइल बना के मैं फाइल को सेंड करता हूँ। जिस तरह से एक कस्टमर को रार फाइल मिला है उसके व्हाट्सएप में, तो देखिए उस वो किस तरह से अपने सिस्टम में वो डाउनलोड करके इंस्टॉल कर रहा है, वो दिखा रहा है। उस पूरा वीडियो में दिखाया गया है उस चीज़ को, इंस्टॉलेशन प्रोसेस को जैसे फुल दिखाया जा रहा है, वो डाउनलोड कर रहा है। करने के बाद वो आपका डाउनलोड में जाके उसको कॉपी करके मैं सजेस्ट करूंगा इस फाइल को डी ड्राइव में रखने के लिए। आपका मर्जी, आप किसी भी ड्राइव में इस फोल्डर को रख सकते हो। इस फोल्डर को कॉपी करने के बाद आपको एक्स्ट्रा हेयर करना पड़ेगा, क्योंकि ये रार फाइल डायरेक्ट फाइल नहीं है। इसको एक्स्ट्रा हेयर करने के बाद आपको क्या करना है, आप प्रोसेस थोड़ा फॉलो कीजिए, आपको पता चल जाएगा। सिस्टम थोड़ा सा स्लो चल रहा है, एनीडेस्क में चल रहा है, इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा है। तो देखिए ये फाइल अभी डाउनलोड होने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, डाउनलोड हो गया। देखिए ये फाइल को आप कॉपी करके आपके सिस्टम में डी ड्राइव में रखिए। मैं सजेस्ट करूंगा डी ड्राइव में रखने के लिए, आपका मर्जी, आप किसी भी ड्राइव में रख सकते हो। डी ड्राइव में रखेंगे तो ये सही से काम वर्क करता है फाइल, क्योंकि बैकअप लेने के टाइम आपको पता चलेगा तब प्रॉब्लम होगा। अगर डी ड्राइव में रखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा बैकअप लेने के टाइम। तो जैसे यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ये एक्स्ट्रा हेयर कर रहा है। देखिए एक्स्ट्रा हेयर करने के बाद इसके अंदर का जो फोल्डर है वो बाहर निकल कर आएगा। और आने के बाद इस फोल्डर के अंदर जाना है, जाने के बाद सेटअप नाम का एक फोल्डर है, उसके अंदर आपका मेन फाइल है। इस फाइल के ऊपर राइट क्लिक करके आपको देखिए राइट क्लिक करके डेस्कटॉप में सेंड To डेस्कटॉप करना है। डेस्कटॉप, इसमें क्या हुआ, ये फाइल है तो डी ड्राइव में, लेकिन इसको शॉर्टकट बना के डेस्कटॉप पे लाया गया है, क्योंकि बाय the way कभी भी अगर ये सिस्टम फॉर्मेट हो जाए हो जाता है तब भी आपका फाइल डी ड्राइव में रहेगा। देखिए इसका इस फाइल के ऊपर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी में जाके इसका आइकॉन को थोड़ा चेंज कर लिए, क्योंकि लुक थोड़ा देखने में अच्छा लगेगा। तो इस तरह से आप एक अच्छा सा लुक चॉइस कर लेंगे। तो मैं जो सजेस्ट करूंगा वो भी कर सकते हो, वो करने से क्या होगा, आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने के लिए। तो मैं सजेस्ट करता हूँ इस लोगों को आप इसमें सेटअप कर लीजिए और इसमें नाम को भी थोड़ा सा चेंज कर सकते हो, शॉर्टकट को हटा सकते हो, लेकिन मेन नाम नेम को नहीं हटाना है इसमें। तो ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस आपका कंप्लीट हो गया। मैं इस फाइल के ऊपर राइट क्लिक करके मैं दिखाता हूँ इस फाइल का मेन लोकेशन कहाँ है। तो आपको आप देख आप देख सकते हो ये फाइल है तो डेस्कटॉप पे, लेकिन इसका राइट क्लिक करके ओपन लोकेशन करके आप देख सकते हो ये फाइल डी ड्राइव में आपका शो, देखिए यहाँ पे एड्रेस देखिए डी ड्राइव शो कर रहा है। तो आपको अगर फॉर्मेट भी हो जाएगा तो ये मेन फाइल आप जितना भी डेटा सेव करेंगे आपका सेव रह जाएगा डी ड्राइव में। इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया। Second step Microsoft macro setting. तो ये सेटिंग आपको करना है तभी ये फाइल आपको रन करेगा, नहीं तो रन नहीं होगा। तो चलिए देखिए किस तरह से करते हैं। फर्स्ट टाइम आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का दो 2007 का वर्जन है वो डायरेक्ट सॉफ्टवेयर को ओपन करना है। इसके बाद आपको करना क्या है, ऑप्शन में क्लिक करना है। ऑप्शन में क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे ये जगह पे आपको स्टिक नहीं रहेगा, तो ये शो डेवलपर में क्लिक बॉक्स में क्लिक करना है। करने के बाद ओके करना होगा। तो ये दो स्टेप में मैक्रो को ऑन किया जाता है एक्सेल में। तो दोनों स्टेप हम दिखाएंगे, एक के बाद एक दिखा देंगे आपको। तो आप देख लीजिए इसको ओके करेंगे, देखिए यहाँ इस मेनू बार में एक डेवलपर का एक ऑप्शन आ जाएगा, तो इसमें क्लिक करेंगे। मैक्रो सिक्योरिटी में क्लिक करके यहाँ पे देखिए डिसेबल किया हुआ, इसको आपको एनेबल करना होगा, तभी ये फाइल रन करेगा। तो इस जगह पे मैक्रो को सेटिंग करके आपको ये एनेबल कर लेना है, मैक्रो को एनेबल करके ओके करना है। तो ये एक प्रोसेस है। और एक प्रोसेस है, आपको देख लीजिए ये प्रोसेस कहाँ से मिलेगा उसको। तो एक्सेल ऑप्शन में जाके आपको एक्सेल ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो ये अगर विंडो टेन होगा तो उसका थोड़ा सा इस साइड में आएगा, विंडो सेवन में इस तरह का आता है। विंडो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो सेवन वर्जन है साथ ट्रास्ट सेटिंग में जाके आपको यहाँ पे भी देखिए, पहले और मैक्रो सेटिंग में जाएंगे, जाने के बाद देखिए यहाँ पे एनेबल कर रखा था पहले, तो आप, आपको ये डिसेबल आएगा, तो ये एनेबल करके ओके करना है। तो इतना सा सेटिंग आप कर लेंगे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के वर्जन में। तो आपको ये मिनिमाइज करके बंद नहीं करना, आपको मैक्सिमाइज रख के इस सॉफ्टवेयर को क्लोज कर देना होगा, तभी ये फाइल आपका पूरा वर्क करेगा। तो आप चलते ये आपका माइक्रो सेटिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो गया। अब आपको फाइल को ओपन करना होगा। पे आइकन के ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो आपका फाइल इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब स्टार्ट करते हैं तीन number step, data entry process. किस तरह से इस फाइल में डेटा को एंट्री किया जाता है वो दिखाया जाएगा इस बार में। तो ये फाइल को आप जिसमें आप डेस्कटॉप में आइकन बनाए थे उसको डबल क्लिक करके आप ओपन करना होगा। आईडी पासवर्ड आपको दिया हुआ दे दिया होगा व्हाट्सएप में, तो इसमें आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के आपको फाइल को लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के बाद आप अगर यूज़र आईडी पासवर्ड गलत डालेंगे तो ये लॉगिन नहीं होगा। सही यूज़र आईडी पासवर्ड डालिए तो लॉगिन, देखिए इस तरह का गेटअप आएगा। तो यहाँ पे क्या दिखाया जाएगा, इस फाइल के लेफ्ट साइड में पास बुक print, डेटा एंट्री और रिपोर्ट। रिपोर्ट का कुछ काम नहीं होता, ऐसे ही मतलब रिपोर्ट का है। और एग्जिट, एग्जिट का ये सपोर्ट में देख सकते हैं, ये व्हाट्सअप नंबर और ईमेल आईडी, तो यहाँ से एग्जिट हो सकता है ये। तो एग्जिट आप बाद में दिखाएंगे, तो आप दिखाएंगे क्या इसमें डेटा एंट्री प्रोसेस को हम इसमें दिखाएंगे। तो डेटा एंट्री के ऊपर क्लिक करेंगे तो उसी के नीचे डेटा एंट्री आएगा, उसमें क्लिक करेंगे तो एक नया पॉपअप ओपन होके आएगा आपके पास। तो इसमें आपको करना क्या होगा डेटा एंट्री में, इसमें देखिए यहाँ पे 2250 डेटा एंट्री किया हुआ है किसी ने। तो यहाँ पे सीरियल नंबर पे कुछ नहीं करना है आपको, ठीक है। आपको अकाउंट नंबर जहाँ पे वहाँ पे अपना कस्टमर का डिटेल्स को आप एक के बाद एक आपको फिलअप करना होगा। तो अब जिस तरह से दिखाया गया है उस तरह से आप फिलअप कर लीजिएगा। और आपका ऊपर जहाँ पे कस्टमर अकाउंट नंबर दिखा रहा है वहाँ पे अकाउंट नंबर पुट करेंगे। जैसे किसी का अकाउंट पहले से आप सेव करके रखे, उसका अकाउंट नंबर बैठा के अगर सर्च करेंगे तो उसका डिटेल्स यहाँ पे शो करेगा, वो भी दिखाया जाएगा आपको। जैसे स्टेप बाय स्टेप दिया जा रहा है, देखिए यहाँ पे कस्टमर का नेम डाला जा रहा है और उसके नीचे मिस्टर मिसेस है। कस्टमर जिस कैटेगरी का है, जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे ड्रॉप डाउन में तो मिस्टर मिसेस कुमारी ये जो भी है उसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। और इसमें कस्टमर का जो फादर है, हस्बैंड है, ये आपको डालना है। कस्टमर का, कस्टमर का जो गार्जियन होता है उसका नेम वहाँ पे डालना है। और उसके नीचे रिलेशन है, कस्टमर के साथ वो गार्जियन का रिलेशन क्या है, फादर है, हस्बैंड है, डॉटर ऑफ है, जो भी है वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो इस तरह से इस फाइल को फिलअप किया जाता है। आपको रहा है, आपको अगर जिस bank का लेना है तो उसी bank का आपको उस तरह से फिलअप करना होगा। तो आप स्टेप बाय स्टेप फिलअप कर लीजिए। यहाँ पे डेट ऑफ डेट डाल दिया गया, ओपनिंग डेट। उसके बाद आपको यहाँ पे एड्रेस डालना है, या तो आप यहाँ पे एड्रेस फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद pin code step by step एक के बाद एक आपको यहाँ पे फिलअप करके आपको सेव करना हो। आप थोड़ा देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा किस तरह से फाइल वर्क करता है। नहीं तो आप व्हाट्सएप में बार बार आप कमेंट करते रहेंगे। उसके बाद कस्टमर का मोबाइल नंबर यहाँ पे पुट करना है। ये जो मोबाइल नंबर है ये Bank Bandhu का व्हाट्सअप नंबर है और यहाँ पे स्टेट को आपको सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद आपको क्या करना है, सेव करना पड़ेगा। सेव कर देंगे ना तो ये जो डिटेल्स कस्टमर का फिलअप किए आपका सॉफ्टवेयर में ये सेट हो जाएगा। तो दोबारा आपको इस कस्टमर को डिटेल्स को फिलअप करना है। देखिए अब क्या दिखाया जाएगा, कस्टमर का जो अकाउंट नंबर देखिए यहाँ पे बाईस सौ इक्यावन हो गया, तो बाईस सौ पचास था। तो आप क्या करना, आप जो अकाउंट नंबर डाले थे आप one two three four five डाला था, आप सर्च कीजिए, देखिए जो डिटेल्स डाला था आप यहाँ पे आ गया। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, इस डेटा में जैसे कोई गलती कर दिया आपने तो उस गलती को सुधार कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक सुधार करके फिर सेव अपडेट में क्लिक करेंगे तो ये जो आप सुधार करेंगे वो डेटा जाके आपका सेव हो जाएगा, वही डेटा सेव हो जाएगा। तो पुराना वाला जो था आप गलती किए थे वो सुधार हो जाएगा आपका। देखिए ये आप क्या करेंगे, सेव एंड सेव अपडेट करेंगे तो अपडेट वो जो पहले डेटा था वो जाके सेव हो जाएगा दोबारा। तो इसमें डेटा प्रोसेस को, डेटा एंट्री प्रोसेस को दिखाया जा रहा है। इसके बाद आपको फोर्थ ऑप्शन में दिखाया जाएगा प्रिंटर डिफ़ॉल्ट सेटिंग, इस स्टेप में आपको दिखाया जाएगा प्रिंटर का सेटिंग किस तरह से करना है। प्रिंटर सेटिंग नहीं करेंगे तो आपका print नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, कंट्रोल पैनल में जाना है आपको। कंट्रोल पैनल में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए इस तरह का आपका ओपन होगा। यहाँ पे आपको कैटेगरी को आपको आपको स्मॉल या लार्ज कर लेना है। देखिए यहाँ पे प्रिंटर डिवाइस एंड प्रिंटर दिखाई देगा, इसमें क्लिक करेंगे तो आपको जो ऑप्शन खुल के आएगा वहाँ पे आपको प्रिंटर का डिटेल्स आपको दिखाई देगा, कौन सा प्रिंटर आपके सिस्टम से कनेक्ट किया हुआ है। देखिए मेरा अभी पी एल क्यू ट्वेंटी इसमें कनेक्ट किया हुआ, वो डिफ़ॉल्ट प्रिंटर है मेरा। तो आपका जो भी प्रिंटर है इसमें यहाँ पे देख लेना है आपको ग्रीन टिक लगा हुआ कि नहीं लगा हुआ। अगर नहीं लगा हुआ होगा तो उस प्रिंटर के ऊपर राइट क्लिक करके आपको जैसे ये राइट क्लिक करेंगे, करने के बाद आपको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट प्रिंटर डिफ़ॉल्ट यहाँ पे क्लिक करना है। करेंगे तो देखिए इसमें अब ग्रीन टिक लग जाएगा। तो ये ग्रीन टिक लगा हुआ होगा तभी आपका प्रिंटर डिफ़ॉल्ट रहेगा। तो आप पिन देंगे तो प्रिंटर से print निकल गया, नि, निकल जाएगा। अगर ये ग्रीन टिक नहीं लगा हुआ होगा तो आपका प्रिंटर से print नहीं निकलेगा। वहाँ पे सॉफ्टवेयर में दिखाएगा print हो गया लेकिन आपका print नहीं निकलेगा। तो इस चीज़ को फास्ट आपको ध्यान देना होगा। इसके बाद में जैसे देखिए मेरा ये जिसने किया, फिर मैंने पी एल क्यू ट्वेंटी को ग्रीन टिक लगा दिया क्योंकि मेरा मेरे सिस्टम में पी एल क्यू ट्वेंटी लगा हुआ है। तो थोड़ा सा टाइम लगता है ये ग्रीन टिक चेंज होने में। आप देखेंगे passbook print प्रोसेस, तो इसमें आपको passbook print का प्रोसेस दिखाया जाएगा किस तरह से आप passbook को print करेंगे। तो देखिए किस तरह से किया जाता है। तो यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेना होगा। आपको डेस्कटॉप के स्क्रीन पे जो आइकॉन बना हुआ है आपका उसको ओपन करेंगे, आईडी पासवर्ड डाल के आपको ओपन कर लेना है। तो इस तरह का गेटअप आएगा, आप इसको ओपन कर लेंगे। करने के बाद passbook print का सिस्टम आपको दिखा देते हैं थोड़ा, नहीं तो बहुत सारे सी एस पी व्हाट्सएप में ए, मतलब मैसेज करते हैं किस तरह से print होगा। तो आप एक बार देख लीजिए। यहाँ पे आप डेटा को एंट्री करके पहले से रखे हैं तो डेटा एंट्री में आपको जाना नहीं है। passbook print के ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। passbook print के ऑप्शन में जाएंगे, जाने के बाद आप जो अकाउंट पहले से आपने ऐड करके रखा है आपके सॉफ्टवेयर में, उसमें उस अकाउंट को यहाँ पे टाइप करना होगा। जैसे मैंने पहले क्या रखा था ये one two three four five, इसके बाद एंटर को एक बार प्रेस करेंगे। देखिए जो डेटा वहाँ पे एंट्री किए थे वो डेटा यहाँ पे आ गया। आपको यहाँ पे भरना क्या है, इशू डेट, इशू जिस दिन इशू कर रहे हैं passbook को उस दिन उस दिन का डेट आपको डालना है और उसके नीचे नॉमिनी डिटेल्स भी आप डाल सकते हैं। तो डालेंगे तो passbook के ऊपर आ जाएगा नॉमिनी का नेम। यहाँ पे इस चीज़ को फॉलो करना है, इस चीज़ को आपको डालना है, नहीं तो ये स्टेप आगे नहीं जाएगा passbook पिन, क्योंकि बाद में आपको पता चलेगा किस कस्टमर को passbook दिए है, यहीं से पता चलेगा। जब आप इसका दोबारा पिन कर जाएंगे तो यहाँ पे passbook पिन का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, नॉमिनी का नेम भी डाल दीजिए, आप डाल सकते हो। अगर ना नहीं, नहीं डालेंगे तो भी होएगा, डालेंगे तो भी होगा। तो इसके बाद व्यू कर लेंगे तो आपका passbook व्यू हो जाएगा, इस जगह पे व्यू शो होगा। तो व्यू कर लीजिए, देखिए यहाँ पे दिखा रहा है passbook print रेडी है। तो इसके बाद आपका print ऑप्शन print करेंगे तो passbook आपके प्रिंटर में print होएगा। जो प्रिंटर आपका डिफ़ॉल्ट है उस प्रिंटर में print आपका print आउट निकल जाएगा। देखिए यहाँ पे print दिखा दिया, सक्सेसफुल print है। अगर प्रिंटर आपका लगा हुआ नहीं है, डिफ़ॉल्ट नहीं है, तो यहाँ पे print सक्सेसफुल दिखाया, लेकिन आपको प्रिंटर से print नहीं निकलेगा। इस चीज़ के लिए भी बहुत सीएसपी व्हाट्सअप मैसेज करते हैं, तो इस चीज़ को आप ध्यान दीजिए। Passbook print ऑप्शन में एक चीज़ और आपको दिखाना चाहूँगा, जैसे यहाँ पे आप अकाउंट नंबर पुट करके एंटर करेंगे तो अकाउंट नंबर पुट करके एंटर कर दीजिए तो पूरा डिटेल्स आ जाएगा। बहुत बार क्या होता है, passbook के ऊपर आधार नंबर पूरा नहीं आता है, वहाँ पे फर्स्ट जो एट डिजिट का नंबर है ना वो आपका छुपा हुआ रहता है, जस्ट लास्ट फोर डिजिट आपको passbook में दिखाई देता है, तो उसको भी आप कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से आप उसको कर सकते हो। यहाँ पे कुछ भी अगर चेंज भी कर सकते हो, आप चेंज करके व्यू करेंगे तो वही print होगा। ऐसा नहीं जो आपने फर्स्ट टाइम डेटा एंट्री कर लिया वही print होगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो चीज़ चेंज करेंगे वही चीज़ आप, आप व्यू करके print करेंगे तो वही चीज़ print हो जाएगा आपका। तो चलिए आप print प्रीव्यू का लेआउट चेंज देखते हैं। इस चीज़ का ज़्यादा व्हाट्सएप में मैसेज आता है। कभी-कभी क्या होता है, जैसे लेफ्ट साइड में passbook तो सही है, राइट साइड में passbook थोड़ा सा ऊपर नीचे है, तो इसी चीज़ का ज़्यादा क्वेरी आता है सीएसपी लोगों का, किस तरह से मेरा passbook का सही जगह पे print कर पाऊँ, मेरा तो सही जगह पे आ नहीं रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है, साइड से ज़्यादा जा रहा है। आपका फाइल में ये प्रॉब्लम अगर आ रहा है तो ये print लेआउट का सेटिंग को आप देखिए। तो फर्स्ट टाइम क्या करना है आपको, अपना फाइल को ओपन नहीं करना है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का जो सॉफ्टवेयर है एक्सेल 2007 उसको ओपन करना होगा पहले। तो करके करना क्या है, मैक्रो को ऑफ करना होगा। डेवलपर में जाके जिस तरह से मैक्रो को ऑन किए थे उसी तरह मैक्रो को बंद करना है। अब अब बंद करके ओके करना होगा। आप सेकेंड स्टेप भी फॉलो करके भी आप माइक्रो को बंद करना है, किसी भी तरफ से माइक्रो को बंद करना होगा। मैक्रो को बंद कर देंगे तो आपका फाइल आप जिस तरह से ओपन होता है उस तरह से ओपन नहीं होगा, एक्सेल मोड में ओपन हो जाएगा। तो ये करके आपको ओके करके एक्सेल को बंद कर देना है। बंद करने के बाद आपने जो जिस फाइल को डेस्कटॉप में आइकन बनाया है उस फाइल को ओपन करना होगा। आप अगर इस फाइल को ओपन करेंगे तो आप देखिए ये एक्सेल में ओपन हो जाएगा। देखिए एक्सेल में ओपन हो गया, अब आईडी पासवर्ड नहीं मांग रहा है। तो यहाँ पे देखिए नीचे तरफ दो सीट है, ये दो सीट के ऊपर आपको क्लिक, किसी भी एक सीट के ऊपर क्लिक करना है। जो सीट को आपका जो सीट प्रॉब्लम आ रहा है, जिसमें प्रॉब्लम आ रहा है, उसी सीट को आप ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद एक्सेल सीट के बिल्कुल लेफ्ट साइड में देखिए उस लाइन के ऊपर आप वहाँ पे माउस को लेके जाइए और माउस को पकड़ के ऊपर तरफ, अगर ऊपर से नीचे आ रहा है, जिस तरह से भी आ रहा है, ऊपर से आ रहा है, साइड से आ रहा है, इस तरह से आप सेटिंग कर सकते हैं आप, ठीक है। जैसे बीच में आपको साइड थोड़ा ज़्यादा गैप लाना है, ज़्यादा कम लाना है, कुछ भी आप यहाँ पे कर सकते हो इस चीज़ को, लेकिन यहाँ पे एडिटिंग नहीं हो पाएगा। आप ये ऊपर नीचे कर सकते हो सिर्फ।
तो यहाँ पे जहाँ पे आपको लगे इस जगह पे मेरा सही है तो वहीं पे रख के आप एक बार print प्रीव्यू भी देख सकते हो, या तो यहीं से आप print करके भी देख सकते हो। यहाँ से आप एक print करके देख सकते हो। देखिए यहाँ पे print प्रीव्यू भी जाइए, अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का टेन है तो print प्रीव्यू शायद नहीं दिखाएगा, ये सेवन है इसलिए print प्रीव्यू दिखा रहा है। तो आपको उस इस टाइम पे करना क्या होगा, आपको print कर लेना है, एक print करके देख लेना है, यहीं से print करके देख लेना है कि आपका print सही आ रहा है कि नहीं आ रहा। अगर आपका print सही आ रहा है तो आपको ये करना क्या है, यहाँ पे बंद नहीं करना है, इस फाइल को एक बार कंट्रोल एस करना है या तो सेव कर लेना है। सेव एज नहीं करना है, सेव करना है। जस्ट आपको सेव में क्लिक करना है। सेव में क्लिक करेंगे तो वही फाइल में जाके सेव हो जाएगा, आपका बिल्कुल सेट हो जाएगा। तो आपको कंट्रोल एस करना है या तो सेव करना है। देखिए सेव करने करेंगे तो आपका फाइल बिल्कुल जाके सेव हो गया। सेव होने के बाद बंद नहीं करना है, फिर से आपको मैक्रो को एनेबल कर देना है। यहाँ पे डेवलपर में क्लिक करेंगे, करने के बाद मैक्रो जो डिसेबल किए थे इसको एनेबल करके ओके करके इसको क्लोज कर देंगे। इसके बाद आपका फाइल जो प्रॉब्लम आ रहा था आपका लेआउट में, वो प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आएगा। आप, आप फाइल को ओपन करेंगे तो आपका यूजर आईडी पासवर्ड जिस तरह से आप ओपन कर रहे थे आपका फाइल उसी तरह से ओपन होगा। लाइव Passbook Print करके दिखाएंगे, live passbook print P L Q twenty से करके दिखाएंगे। तो चलिए आप फाइल को ओपन कर लेते हैं। ओपन किया हुआ है मेरा फाइल, तो डेटा एंट्री, ये रियल एक passbook किसी कस्टमर को print किया जा रहा है, इसीलिए डेटा को हाइड किया गया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा स्पीड करके दिखाया गया है। तो ये डेटा एंट्री कर रहा है, रियल किसी का passbook print होगा तो इसीलिए डेटा को दिखाया नहीं जा रहा है, कस्ट-, कस्टमर का डिटेल्स है तो छुपाया गया है। तो इस डिटेल्स को आपको फिलअप करना होगा, जैसे किसी ने फिलअप कर रहा है, इंडेक्स में मैंने उसका लिया था वीडियो, तो डिटेल्स फिलअप हो गया। करने के बाद ये सेव कर रहा है। सेव करने के बाद इस स्टेप को कट करके पिन पिन में जाके सेम प्रोसेस को फॉलो कर रहा है। ये आधार नंबर को छुपा रहा है और इशू डेट बैठा रहा है और यहाँ पे पिन का ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया। करने के बाद देखिए ये व्यू करेगा, व्यू करके print ऑप्शन में क्लिक करेगा। Print ऑप्शन में क्लिक करने के बाद ये तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग में दिखा रहा है, आपको मोबाइल के स्क्रीन पे लेकर आएंगे, मोबाइल पे स्क्रीन का आके दिखाएंगे रिकॉर्डिंग करके, मोबाइल से कैमरा से रिकॉर्डिंग करके आपको दिखाएंगे किस तरह से पी एल क्यू ट्वेंटी से print हो रहा है। देखिए यहाँ पे print, passbook print ओके दिखा रहा है अभी। तो यही इसी पे आप मैंने आपको passbook को देखिए पी एल क्यू ट्वेंटी से कनेक्ट किया है। देखिए आप passbook को एंटर किया जाएगा। ये लाइव वीडियो दिखाया गया, इसमें किसी भी वीडियो में कोई भी छेड़छाड़ नहीं किया गया, ये लाइव दिखाया जा रहा। तो देखिए यहाँ पे print का भी आपको आवाज़ आपको शायद आ रहा होगा। देखिए यहाँ print दिया, print देने के बाद देखिए पी एल क्यू ट्वेंटी ने print को ले लिया है। देखिए print ले लिया, print मेरा हो रहा है। अब सभी लोगों का जिनके पास P L Q twenty thirty two two जो भी प्रिंटर है, सब प्रिंटर में ऑफलाइन मोड करके आप print कर पाएंगे। ऑफलाइन मोड करने के लिए आपको व्हाट्सअप में मुझे मैसेज कीजिए, मैं बता दूंगा किस तरह से ऑफलाइन मोड आप कर पाएंगे। तो यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए वीडियो।